अगर इसमें से कोई भी तो हुए तो से ट्रू रिटर्न करेगा लेट्स टेक एक्जामपल क्या वन इस ग्रेटर दैन जीरो है हाँ है तो अगर यहाँ पर कौन सा भी अगर एक ट्रू होगा तो हमें आउट्फू ट्रू मिलेगा यहाँ पर देख सकते हैं क्या 1 इंगे is smaller than 0 है क्या नहीं है तो इस फॉल्स एकंड देखेंगा क्या 2 इसमालर देन वन नहीं है क्या 3 इसमालर देन टू है क्या नहीं है तो सारे फॉल्स है इसलिए फॉल्स the next one is all क्या करता है यहां पर all जो भी condition दिये वो सारे true होने चाहिए so a is smaller than b यह true है b smaller than c यह भी true है so out root will be true इसमें देखेंगे a smaller than b है this is true but c क्या c smaller than b है क्या नहीं so this is false so कोई भी अकर एक false होगा तो this will give false now हमें task है दे आए you are given a space separated list of integer if all integers are positive then you need to check if any integer in is a palindrome integer so यहां पर हमें integer दिये so first cases हमें check करना है क्या सारे positive integers है अगर है है तो कौन सा भी एक palindrome नम integer है क्या वह चेक करना है अगर होगा तो true लिखना है so let's see first of all I will write here code then we will understand by example so first step क्या लेना है में size size के लिए int input अभी next one is list ले ना है so list equal to list of input dot split SPLIT यह input देगा अभी first first condition में क्या करना है if all the integers are positive so all integers positive के लिए मैं यहापे लिखता हूं positive equals to all integers से यह देखना है so all क्योंच करेंगे all list comprehension यहापे देखेंगे i should be greater than 0 for for i in list so इसको integer में करना करना पड़ेगा क्योंकि यह string value है so i so first of all यहापे क्या होगा अगर यहापे मेरा input है this is the your input so this will be our input so here कैसे होंगे सारे लिस्ट में string के फर्मेट में store होगे so यहापे मैंने टाइप कास्ट करने के लिए इंट का है उसके है so यहापे देखेंगे cat 12 is greater than 0 है हाँ है so this will be the our list will be this is true then 9 9 greater than 0 है हाँ this is true 61 greater than 0 है true so 5 greater than 0 so this is true 14 greater than 0 है so this is true so सारे true होगे so pause all positive will be true so all all इस में से जो भी लिस्ट में है so true है so और output will be what will be the output सारे true होने के बाद true so pause pause variable में क्या होगा true store होगा अभी क्या देखना है अगर next condition क्याती if all integers are positive then you need to check if any integer is palindrome so palindrome को में देखना है अभी पी एल वहरेवल लेता हूं मैं अभी ए कौन सा भी एक देखना है सो इसके लिए एनी का यूज़ करेंगे एनी और श्ट्रिंग का यूज़ करने है यहां पर यहां पर देखना पड़ेगा i equals equals to यहां पर slice करना पड़ेगा इसको st लिख लेता हूं मैं string के लिए st और पैलिंड्रोम देखने के लिए से slice करना पड़ेगा colon colon minus one for for st in lst यहां पर टाइप कास्ट की क्यों गरज नहीं क्योंकि यहां पर फिर्स्ट आवल इस विल बी इन द इन्पृट विल बी इन्पृट विल बी इन देश्ट्रिंग फर्मैट सो खाली आपको यहां पर माल बोना चाहिकी पैलिंड्रोम कैसे एक आएगा सो लेट टेक एक्जामपल फो पैलिंड्रोम में सम्सलाइसिंग कर ने यहां पर कुछ भी नहीं मिन्स स्टाइट से चाल ओगा यहां पर बीकुछ भी नहीं मिन्स्टार्टिंग से चलोगा और यहां पर स्टेप अप गरने के लिए यहां हम वैल्यू पास करते यह लिए स्ट्रिंग में स्लाइस करने के लिए सो दिस इस वाट इस विल गिव आस यह पे देखेंगे पी वाए टेस्ट 1.py वाए जो दिस विल गिव अ स्ट्रिंग है वह लिए पे कुछ ना लिखते हैं मिन्स ओन होता है लेकिन हमें अगर रिवर्स करने हो यहाप मैनस वन आएगा नव लेट्स सेव दिस एंड हैंड मी एकन सी यह पे देख सकते हैं इसका रिवर्स ट्रिंग मिल जगा है तो इस वह हD we have to use for to reverse the string so यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर फिर्स्ट आपल देखेंगे 12 12 का reverse कतना हता है 2 1 so this will be not so यहाँ पर क्या मिलेगा आप में false यहाँ पर यहाँ देखेंगे false then next one is 9 9 is a single digit 9 का reverse करेंगे तो 9 नहीं आएगा so this will be true so any क्या देखता है कौन सा भी एक true है क्या वह देखेगा so यहाँ पर हमें true मिल चुका है so pal variable भी क्या हो जाएगा true और यहाँ पर हम प्रेंट करेंगे pos and pal so अगर दोनों में से दोनों true होगे तो हमें output मिलेगा true otherwise output will be false so यहाँ दोनों भी true है so हमार output यहाँ पर हाचुका है now let's run this code run run हो चुका है code now let's submit this code submit हो चुका है so in this way we can solve this question so first हमें क्या देखना है size लीती list की दिस उसके बाद list user से लेना है उसको split करेंगे और list में store करेंगे उसके बाद हमें क्या देखना है कि सारे integers positive है का सो यहाँ पर type cast किया है और all का use किया है अगर सारे positive होगे तो यह true देगा next one is palindrome हाई कि यहाँ पर string को slice करना मालो होना चाहिए आपको पैलिंड्रोम के लिए तो अगर पैलिंड्रोम है तो अगर कोई भी एक true मिलेगा तो any function will give us true और end में दोनों को and करना है so दोनों अगर true होगे तो true मिलेगा अगर एक भी false होगा तो false मिलेगा so in this way we can solve